नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है the H S S C adda की नई वीडियो में। इस वीडियो में हम आपके लिए लेके आए हैं जो एग्ज़ाम होने वाला है किस चीज़ का, lab attendant का। Lab attendant का जो एग्ज़ाम होगा उसमें आप कैसे तैयारी करें, क्या syllabus रहेगा, डिटेल में चर्चा करेंगे कि भी कहाँ से क्या पढ़ना है, हिंदी का क्या पढ़ना है, रीजनिंग का क्या पढ़ना है, जनरल अवेयरनेस में क्या पढ़ना है, सब्जेक्ट स्पेसिफिक जो आपका मेन रहने वाला है उसकी तैयारी कैसे करनी है, कहाँ से करें, कहाँ से आपको इस चीज़ की मदद मिल सकती है, और जो है एग्ज़ाम पैटर्न आपका क्या रहने वाला, क्या नेगेटिव मार्किंग है, कितने क्वेश्चंस आपको करने हैं, तो वो सारी चीज़ें इसमें जो हो सकता है वो इसमें हम डालने की कोशिश करेंगे ताकि आपकी मदद है इस एग्ज़ाम्स के प्रति है वो हो सके। तो शुरू करें, ठीक है, शुरू करते हैं हम अपना जो वीडियो को। और जो इसमें जो पहला क्वेश्चन जो है इसमें 120 मार्क्स का जो मार्क्स का है जो question paper रहने वाला है, और इसमें आपको कितना टाइम दिया जाएगा, डेढ़ सौ मिनट, ढाई घंटे का टाइम आपको दिया जाएगा। आप देख सकते हैं काफ़ी जो टाइम है इसमें दिया हुआ है 120 क्वेश्चन के ऊपर डेढ़ सौ मिनट, अच्छा खासा टाइम है आपके लिए। जो रीजनिंग एबिलिटी है जिसमें आपका थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है, वो आप आसानी से रीजनिंग एबिलिटी बगैर जो टेंशन की है आराम से कर सकते हैं। टाइम की टेंशन आपको नहीं रहेगी क्योंकि टाइम टाइम आपके पास है काफ़ी मोर देन सफिशियंट इसमें देखने को आपको मिल रहा है। इसमें अब पार्ट चार में आपका रहने वाला है reasoning ability, general awareness, Hindi और इंग्लिश, जो लैंग्वेज कंपिटेंसी टेस्ट है, लैंग्वेज तो आपको आनी ही ज़रूरी है, सब्जेक्ट स्पेसिफिक टेस्ट रहने वाला। सब्जेक्ट स्पेसिफिक टेस्ट में आप कैसे प्रिपरेशन करेंगे, ए, उसके लिए हमने एक लैब के ऊपर एक मास्टर वीडियो आपका बना रखा है। डिस्क्रिप्शन में उस चीज़ का लिंक, हर एक चीज़ का डिस्क्रिप्शन में लिंक है। टेलीग्राम की बात करेंगे उसका भी डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जहाँ पे आपको पीडीएफ का कंटेंट है अवेलेबल होगा, वो सारी चीज़ें हमने डाल रखी है। प्रीवियस ईयर जो हमने करवा रखे हैं लैब से रिलेटेड, उसका भी डिस्क्रिप्शन में लिंक वगैरह है। अगर वो वीडियोज़ आपको नहीं देखे तो देख लीजिए, आपकी मदद है कहीं ना कहीं आपके एग्जाम्स के लिए करेंगे। सब्जेक्ट स्पेसिफिक के ऊपर हमने जो lab equipment होंगे उसमें पिक्चर के माध्यम से समझा रखा है। अभी बात कर लें कि भी पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन आपके रीजनिंग के और जो आपके जनरल अवेयरनेस पंद्रह इंग्लिश पंद्रह हिंदी के आएंगे और सब्जेक्ट स्पेसिफिक साठ रहने वाला है। साठ आपका देख सकते हैं टोटल आपके 120 क्वेश्चन है और ये आपके कितने 60 है, यानी कि 50% परसेंटेज है, वेटेज है किसको दी गई है, सब्जेक्ट स्पेसिफिक को दी गई है। और ये अच्छा पार्ट मैं मानता हूँ इस चीज़ का, क्योंकि हमने बहुत सारे एग्जाम्स ऐसे देखे हैं कि भी उनमें जो पूछा जाता है वो उस रिलेवेंट पोस्ट के लिए जो है सही नहीं रहता। जिस पोस्ट के लिए हम जा रहे हैं वहाँ पे उसका इतना यूज़ हमने देखने को नहीं मिलता। यहाँ पे अच्छा है कि भी आपको lab work करना है और लैब की नॉलेज आपको होनी ज़रूरी है। इसके लिए क्वालिफिकेशन आपकी टेंथ और ट्वेल्थ आपने देखा होगा वो है। अभी हम ज़्यादा अपना जो syllabus है उसके ऊपर ज़्यादा फोकस करें कि भी क्या syllabus हमें कवर अप करना है, किन किन टॉपिक्स के ऊपर हमें ध्यान देना। तो अभी बात करें जो हमारा पहला पोर्शन है रीजनिंग एबिलिटी का, किसका, रीजनिंग एबिलिटी का, और इसमें क्या क्या टॉपिक आप देखने को मिलेंगे।
आप जैसे देख पा रहे हैं पंद्रह क्वेश्चन आने वाले हैं और पंद्रह ही नंबर का आपका रहने वाला है। और syllabus इतना ब्रॉड नहीं दे रखा कि भी आपको हाई तोबा करनी पड़े, बिल्कुल सा नॉर्मल सा जो आपका टॉपिक इसमें दे रखे हैं, नौ दस टॉपिक आपके इसमें सिर्फ नौ दस टॉपिक आपको कवर करने हैं और ये आप आसानी से कर पाएंगे। इसमें कौन से कौन से टॉपिक आप पजल एंड सीटिंग अरेंजमेंट है, data sufficiency, statement based question paper है, इनइक्वलिटी है, ब्लड रिलेशन है, sequence and series, direction test है, असरेशन एंड रीजन है, वेन डायग्राम वगैरह इसमें दिया हुआ है। तो आप अगर किसी पेपर की तैयारी कर रहे हैं, एसएससी वगैरह की आप या स्टेट बोर्ड की आप तैयारी करें, उनमें हर एक में रीजनिंग मेरे हिसाब से आता है और उसके लिए आपने बुक भी परचेज कर रखी होगी। अगर बुक, बुक परचेज नहीं कर रखी तो कोई भी नॉर्मल बुक आप परचेज कर सकते हैं, किसी भी जो हम यहाँ पे रेफरेंस नहीं दे रहे किसी चीज़ का, अगर कोई भी आप रीजनिंग मार्केट में अवेलेबल है वो ख़रीदना चाहते हैं तो वो ख़रीद सकते हैं। नहीं तो इसके लिए हम भी जो प्रैक्टिस के लिए question paper है टेलीग्राम पे डाल देंगे, जो लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा, बार बार नहीं बोलेंगे, तो वहाँ पे डाल देंगे, उसको ज्वाइन कर ले, वहाँ पे आपको मिल जाएगा। इसके लिए हम भी जैसे डायरेक्शन टेस्ट वगैरह हैं और जितने टॉपिक्स वगैरह हैं जो हमसे हो सकेगा हम सभी के ऊपर जो वीडियोज़ है आपके लेके आएंगे, तो आप बस हमारे साथ बने रहिए और जो है वीडियोज़ को पूरा देखिए लास्ट तक, इसमें आपकी मदद है ज़रूर होगी। ठीक है, तो इसके लिए नो, कोई भी नई बुक लेने की आवश्यकता नहीं है, कोई भी आप फाइनेंशियली लोड नहीं ले सकते, क्योंकि इसमें पहले ही आपने देखा कि एग्ज़ाम की फ़ीस बहुत ज़्यादा इसमें रखी हुई है। तो दूसरा टॉपिक हमारा है जनरल अवेयरनेस का। ठीक है, आ, इनके ऊपर तो आप प्रैक्टिस जितनी करेंगे उतना ही आपके सिंप्लीफिकेशन होता जाएगा और ये टाइम आपका बचाएगा। जितनी प्रैक्टिस आप अब करेंगे तो एग्ज़ाम में वो आपका प्रफुल्लित होगा, उसमें जो आपका टाइम बचेगा वो आप सही में आपकी आज की प्रैक्टिस करवाएगी। जो आप प्रैक्टिस करोगे थ्रू आउट द अपना सेशन जो अपना है, आप ये टाइम मिला हुआ है उसके टाइम में प्रैक्टिस जितनी करोगे उतनी जल्दी आसानी से क्वेश्चन हो जाएंगे। जनरल अवेयरनेस है, इसमें जनरल नॉलेज है, करंट अफेयर आएगी, स्पेशली किस पे फोकस किया गया है इसके अंदर, फील्ड ऑफ द एजुकेशन से ऊपर रिलेटेड किया गया है। और इसमें देखिए एंड करके आपका दिया हुआ अलग से करंट अफेयर दिया है, तो बराबर का इसमें आपको देखने को मिलेगा। करंट अफेयर का पोर्शन भी आपको जिसमें अच्छा खासा देखने को मिलेगा और जनरल नॉलेज का भी। करंट अफेयर में आप क्या पढ़ेंगे, करंट अफेयर में एजुकेशन से रिलेटेड आप जैसे कि मान लीजिए अभी जी ट्वेंटी का सम्मेलन चला हुआ है, कौन सा सम्मेलन है, जी ट्वेंटी का चला हुआ है, तो जी ट्वेंटी के ऊपर क्वेश्चन कैसे बनेगा एजुकेशन में, कि भी जो जी ट्वेंटी की एजुकेशन से रिलेटेड जो बैठक होनी थी वो कहाँ पे हुई थी। ठीक है, बैठक पूछेगा कि भी कहाँ पे हुई है इनकी। और क्या क्वेश्चन जी ट्वेंटी के रिलेटेड इसमें अगर ऐड ऑन करें, अगर एजुकेशन से बियॉन्ड जाएं तो उसमें ये पूछ लेगा कि भी इसकी थीम क्या है, इसका लोगो है, लोगो में जो आपका कमल का फूल वगैरह दे रखा है वो किस क्या चीज़ें वगैरह है, इसके जो देश कितने हैं। तो इसमें देख सकते हैं आप जी ट्वेंटी आप देख सकते हैं, तो इसमें ग्रुप ऑफ ट्वेंटी है ये, और इसमें उन्नीस देश हैं और एक यूरोपियन यूनियन है, तो इस करके बीस हो जाते हैं, उन्नीस देश हैं सिर्फ इसमें। अगर बात करें ये भी पूछ सकता है कितने देश हैं इसमें, उन्नीस देश हैं और एक यूरोपियन यूनियन है। ठीक है, तो ये आप देख सकते हैं इसकी सम जो आप कब बना था, इनकी बैठकें कहाँ कहाँ पे हुई हैं, वो सारी चीज़ें। और जो इनकी बैठकें अगर हमारे देश से बाहर हुई हैं किसी उसकी, ये भी हुई हैं, एक दो बैठकें हैं बाहर हुई हैं, तो वो भी मोस्ट इम्पोर्टेंट बन जाता है। कि भी थर्ड मीटिंग है उसकी कहाँ पे होगी, सेकंड मीटिंग बाहर हुई है, तो हम सोचेंगे कि देश में हुई हमारे में, तो वहाँ की लोकेशन आएगी कि एक बाहर की दे देगा, तो उसमें भी आपको कन्फ्यूजन होगा। तो इस तरह के क्वेश्चन से आपको देखने को मिल जाएंगे। और कोई नई ऐप वगैरह लॉन्च हुई हो एजुकेशन से रिलेटेड है, हमारे मंत्री वगैरह हैं उनसे रिलेटेड है, जो हमारा बजट आया उसमें क्या चीज़ें इंक्लूड की गई हैं, बजट को आप देखें कि जो नया बजट अपना आया है आ, तो उस बजट में एजुकेशन से रिलेटेड क्या एफर्ट लगाए गए हैं और इसमें क्या आएगा एजुकेशन से रिलेटेड। जैसे हमारा एफ एल एन चला हुआ है, एफ एल एन वगैरह, निष्ठा वगैरह है, ये चीज़ें चली हुई है। निपुण भारत अपना चला हुआ है, निपुण भारत मिशन है, ये एजुकेशन से रिलेटेड है निपुण भारत। ये चीज़ें हैं आपको देखने को मिलेंगे, यानी कि फुल फॉर्म आपको पूछ लेगा। निपुण भारत की जो है कब आपका स्टार्ट हुआ था, इसका टारगेट ईयर क्या है, तो ये चीज़ें आप एजुकेशन से रिलेटेड जो हमारा करंट अफेयर का सेक्शन है उससे देख सकते हैं। जर्नल नॉलेज में आप ज़्यादा डीप नहीं पूछेगा, जर्नल नॉलेज का आपका जो बेसिक्स क्वेश्चंस रहते हैं हमारे उन्हीं में ज़्यादा रह लेगा। अगर आप लूसेंट आपके पास है तो वो मोर देन सफिशियंट है, उसके लिए आप ब्रीफ में देख लें, ज़्यादा डीप में न जाएँ इसके लिए, ठीक है। तो इसमें वहाँ से आप प्रिपरेशन है इसकी कर सकते हैं। जर्नल हिंदी है जो हमारा तीसरा पोर्शन है, हिंदी और इंग्लिश का लैंग्वेज का है, उसमें संधि, समास, विलोम शब्द, पर्यायवाची शब्द है, सामान्य शुद्धियाँ, वाक्यांशों के लिए एक शब्द है, मुहावरे, लोकोक्तियाँ हैं और अपठित गद्यांश है। देख सकते हैं ये अपठित गद्यांश आपका या यही आएगा, तो ये क्या करेगा आपका, इन सभी का, ये सभी एक जगह लगा लीजिए आप और अपठित गद्यांश एक जगह लगा लीजिए आप, क्योंकि इसमें आपको पांच क्वेश्चन है देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। चार से पांच क्वेश्चन नॉर्मली आपको अपठित गद्यांश में मिल जाएंगे। तो ये मेजर पोर्शन आपका, और इसी को आप ज़्यादा, अगर आपके पास टाइम कम है, आप बिजी रहते हैं कहीं पे, तो टाइम कम है आपके पास, तो जो मेन मेन टॉपिक्स मैं जैसे बता रहा हूँ उन चीज़ों पे फोकस कर लीजिए। इसमें जैसे अपठित गद्यांश वगैरह, इसमें करंट अफेयर का जो मैंने टॉपिक्स बताए हैं उनके ऊपर फोकस करें, और इंग्लिश आपका जो अनसीन पैसेज उसके ऊपर फोकस करें। और ये कहाँ से करेंगे, आपने देखा होगा, आपने भी जो है किताबें पढ़ी है, हिंदी की भी किताब आपने पढ़ी होगी, टेक्स्ट बुक आपने देखी होगी, स्टेट बोर्ड की हो चाहे एन सी ई आर टी वगैरह की हमारी हो, तो उनमें आपने देखा होगा अपठित गद्यांश और पद्यांश वगैरह है वो आते हैं, और उनको जो उनके उनके बेस पे है जो उनका जो नीचे क्वेश्चंस वगैरह है वो भी मिलते हैं। तो आप प्रैक्टिस है उनकी कर लीजिए वहाँ से। और उसमें और क्या चीज़ें आपकी इंक्लूड हो जाएंगी, अपठित गद्यांश के अंदर ही आपको विलोम शब्द है, पर्यायवाची शब्द है, सामान्य अशुद्धियों के क्वेश्चन है वहाँ पे भी आपको देखने को मिलेंगे। पूछ लेगा अपठित गद्यांश के अंदर है जो है आपका क्या दे देगा, अंडरलाइन करके दे देगा कि भी इसका जो विलोम शब्द है क्या होगा, इस शब्द का जो विलोम शब्द होगा वो कौन सा होगा, ऑप्शन को आपको बताइए, ऑप्शन मिल जाएंगे उसके अंदर। तो आप इसकी प्रैक्टिस है, एनसीईआरटी की बुक है, आपकी स्टेट बोर्ड की बुक है, वहाँ से इसकी प्रिपरेशन है वो करें। अगर नया टॉपिक आप लेना चाहते हैं तो जो हमारे न्यूज़पेपर्स वगैरह आते हैं वहाँ से भी ट्रेंडिंग टॉपिक्स हैं जो वहाँ से उठा सकते हैं। एनवायरनमेंट से रिलेटेड है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है, वो वहाँ से, एजुकेशन से रिलेटेड कोई टॉपिक है उससे रिलेटेड जो हमारा इंपॉर्टेंट हो जाता है वो आप पढ़ के आप कहीं पे मिल जाए तो उसकी प्रैक्टिस आप लगा सकते हैं। संधि है, संधि के ऊपर संधि विच्छेद आ जाएगा, संधि का विग्रह कैसे करना है, इसमें संधि विग्रह है तो दे देगा, शब्द दे देगा, तो इसमें कौन सी संधि है, तो इसके ऊपर हमने एक वीडियो बना रखा है कि भैया फ्रैक्शंस ऑफ सेकेंड्स में कैसे संधि को फाइंड आउट करें, तो उसका वीडियो का लिंक दे देंगे डिस्क्रिप्शन में, वो देख सकते हैं आप। समास है, विलोम शब्द है और ये है इनकी तो जो प्रैक्टिस आप देखेंगे, हाँ, इनके लिए वाक्यांशों के लिए शब्द हैं, पर्यायवाची शब्द है, इनकी पीडीएफ हम पीडीएफ जो प्रैक्टिस के लिए है उन्हीं में से क्वेश्चंस आपको देखने को मिल जाएंगे। तो वो जो हमारा टेलीग्राम है उस पर डाल देंगे, वहाँ से आप देख सकते हैं। अलग से इसके लिए कोई बुक लेने की आवश्यकता आपको नहीं है। जर्नल इंग्लिश की है आपको, इसमें वर्ब है, टेंसेज हैं, वॉइस, सब्जेक्ट एग्रीमेंट है, आर्टिकल है, कंप्रीहेंशन है, fill in the blanks, filling the blanks इसमें इंपॉर्टेंट है, सब्जेक्ट वर्ब है, वॉइस का भी एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। जो एरर करेक्शन का ये भी आएगा एक क्वेश्चन, सेंटेंस रीअरेंजमेंट का ये भी क्वेश्चन आएगा एक एक क्वेश्चन। बाकी देख सकते हैं हर एक टॉपिक के इनके देखिए वर्ब से एक क्वेश्चन है, टेंस से इससे एक क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन हाँ हमारे पांच क्वेश्चन हो गए, छः हो गए, टेंस ये छः क्वेश्चन हो गए और दो इससे आ जाएंगे, छः दो आठ वगैरह, एक एरर करेक्शन नौ हो जाएंगे और सेंटेंस अरेंजमेंट का एक दस और पांच क्वेश्चन अनसीन पैसेज से जो इसमें एडियम फ्रेज वगैरह से इनसे आ जाएंगे। ठीक है, तो पंद्रह क्वेश्चन इसमें आएंगे, तो सबसे ज़्यादा पोर्शन अनसीन पैसेज आएगा तो उससे रहेगा। और इसके लिए हमने आप देख पाएंगे या हमारी इसके बाद एक वीडियो और आएगी जिसमें हमें कंप्लीट एक मॉडल पेपर आपके लिए लेके आए हैं। मॉडल पेपर करवाएंगे जिसमें हर एक सब्जेक्ट के पंद्रह जैसे क्वेश्चन दिए हुए हैं एग्जाम से रिलेटेड, आपका जो एग्जाम में आएगा वो आपको लेके आएंगे। उसमें साठ क्वेश्चन आपको इसके भी देखने मिलेंगे सब्जेक्ट स्पेसिफिक के। और सब्जेक्ट स्पेसिफिक की जल्दी ही एक और वीडियो आएगी जिसमें साठ क्वेश्चन अलग से हम करवाएंगे मॉडल टेस्ट पेपर से अलग। और इसकी सब्जेक्ट की नॉलेज जो लैब और equipment वगैरह है उसकी भी एक हमने पिक्चर के माध्यम से समझा रखा है कि लैब में कौन सा equipment है वो यूज़ होता है, उसकी वीडियो देख देंगे आपको, वहाँ पे मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। अभी जनरल इंग्लिश की बात करें, बुक कहाँ से पढ़े, इनके लिए आप अनसीन पैसेज वगैरह हैं, आप अगर दसवीं तक की बुक उठा के देखेंगे तो आपको फिलिंग द ब्लैंक्स बहुत सारे मिल जाएंगे और अनसीन पैसेज भी वहाँ से आपको बहुत सारे मिल जाएंगे। और इसके लिए अगर बुक आप परचेज़ करना चाहते हैं, बुक देखना चाहते हैं, तो केडी कैंपस की नीतू मैम की बुक आती है, वो हमें अच्छी लगती है। वो रिकमेंड नहीं, हम ये नहीं है कि भी किसी का प्रमोशन वगैरह करें, तो वहाँ से आप इसको फाइंड आउट कर ले सकते हैं। अगर आपको ऑनलाइन मंगवानी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में हम दे देंगे। और एक अरिहंत अगर कंप्लीट आपको मंगवानी है, अगर की भी बार बार हम अलग अलग बुक का खर्चा नहीं करना चाहते, तो अरिहंत की एक इसके ऊपर बुक आई हुई है। अरिहंत की एक उस पर अमेजन पे है, लिंक डिस्क्रिप्शन में उस बुक का भी आपको फाइंड आउट नहीं करनी पड़ेगी। लिंक पे जाएंगे तो उस पर लिंक पे जाके आपको बुक का ही मिल जाएगा। अगर आपको ठीक लगती है तो आप उसको परचेज़ कर सकते हैं, नहीं तो अगर ज़्यादा बुकों की आपको आवश्यकता नहीं है तो हम इसके लिए कंटेंट भी टेलीग्राम पे अपलोड करवा देंगे आपका, वहाँ से प्रैक्टिस आप कर सकते हैं। सब्जेक्ट स्पेसिफिक नॉलेज की बात करें तो जैसे हमने बताया इसमें क्या क्या टॉपिक आप कवर करेंगे, तो इसमें क्या करेंगे आपका है सबसे पहले किस चीज़ की आवश्यकता पड़ेगी, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं lab equipment, लैब दिया हुआ है, chemicals दिए हैं, लैब यूज्ड इन लैब है, लैब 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 लैब, तो लैब मैनुअल्स, लैब मैनुअल आपने देखा होगा, तो लैब मैनुअल अगर मिल जाए आपको तो लैब मैनुअल करके आप उसको देख सकते हैं लैब मैनुअल को। और एक प्रैक्टिकल आपने हर एक ने दिए होंगे, अगर आपने दसवीं में प्रैक्टिकल्स देखे होंगे, प्रैक्टिकल लिखी भी होगी आपने, और उसमें experiment भी लिखा होगा और उसमें क्या क्या चीज़ें की ज़रूरत पड़ती है, और उसके साथ एक चित्र भी बनाया होगा आपने कि भी ये टोंग्स वगैरह क्या क्या चीज़ें उसमें यूज़ होती हैं, chemicals क्या क्या यूज़ होंगे, क्या प्रोसीजर आपका रहेगा, तो वो आपका बहुत इसमें मदद करेगा। जो लैब मैनुअल्स आपके रहते हैं, प्रैक्टिकल्स आपके होते हैं, तो वहाँ से उनकी प्रैक्टिस करें। और जो एनसीईआरटी की बुक वगैरह आपने देखी होंगी, एनसीईआरटी की बुक में भी आपने देखा होगा एक्टिविटी करके एक्टिविटीज़ वगैरह उसमें दी हुई हैं और उसमें भी प्रोसीजर वगैरह आपको समझा रखा है जो आसानी से आप समझ पाएंगे। और इसके ऊपर जो knowledge of lab work, lab equipment है, lab equipment के ऊपर हमने पिक्चर के माध्यम से, तस्वीरों के माध्यम से एक वीडियो बना रखा है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसको देखें आप और उसका आनंद लें। आपको समझ में आएगा कि लैब में कौन से कौन से हथियार होते हैं, उन चीज़ों का कैसे यूज़ करते हैं, उनकी हैंडलिंग कैसे करनी है। इनके ऊपर हर एक टॉपिक के ऊपर अगर आप हमारे साथ ऐसे ही बने रहे तो हम सभी के ऊपर हर एक टॉपिक के ऊपर इनके ऊपर लेके आ चुके हैं, इसके ऊपर भी जल्दी ही ले आएंगे। और इसके प्रोटोकॉल्स हैं जो उसके ऊपर भी scientific name of chemical जो पेपर में आ सकते हैं उनके ऊपर भी एक मास्टर वीडियोज़ है। हर एक टॉपिक के ऊपर आपकी एक एक वीडियोज़ आपको मिलेगी और उसमें से जो आपका है syllabus अच्छा खासा कवर हो जाएगा और आपको आइडिया हो जाएगा अच्छे से कि क्या पढ़ना, कहाँ से हमें तैयारी करनी वगैरह, वो आप कर सकेंगे। और ज़्यादा तो आप जितनी प्रैक्टिस करेंगे चीज़ों की वही आपकी आएगी। और इसमें ज़्यादा मदद आपकी कौन करेगा, लैब मैनुअल्स चीज़ें हैं, लैब मैनुअल वगैरह वो आपकी सब्जेक्ट स्पेसिफिक में करेगा, तो वो आप ले आइए। लैब मैनुअल मिल जाए, दसवीं का लैब मैनुअल्स मिल जाएगा, वो आप देख सकते हैं। और जो आपका Physics Chemistry का उसमें कवर हो जाएंगी चीज़ें, तो वहाँ से आसानी से इन चीज़ों को फाइंड आउट कर सकते हैं। और इसमें वन फोर्थ जो नेगेटिव मार्किंग वो भी हमने बता दी। और अगर आपकी कोई क्यूरी है एग्ज़ाम से रिलेटेड तो आप हमें जो कमेंट का सेक्शन आप सब के लिए ही है, कमेंट का भरपूर प्रयोग करें।
जो है जिस टॉपिक की नई वीडियो आप पाना चाहते हैं उस टॉपिक का नाम जो है कमेंट बॉक्स में लिखें, तो नेक्स्ट वीडियो हम उस कमेंट का जो है रिप्लाई करके वीडियो के माध्यम से भी उस वीडियो का रिप्लाई कर देंगे कि ये वीडियो आपके टॉपिक के ऊपर है आ गई है। जिसकी जितनी डिमांड होगी, अगर भी ज़्यादा बच्चे मांगेंगे तो उसके ऊपर वीडियो लाजमी है हम लेके आएंगे। क्योरी आप अपनी कमेंट बॉक्स में और जो टेलीग्राम का है वहाँ पे भी हमसे जुड़ सकते हैं, वहाँ पे भी आपकी क्योरी हैं ली जाएंगी। Thanks for watching video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। अपना ख्याल रखिए, परिवार का ख्याल रखिए और अपनी तैयारी करते रहिए। Thanks for watching video. जय हिंद।